हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी छोटी सी shopping जो हमने maa Beti Ne Milkar की है। तो आज मार्केट हमारे यहाँ खुल गया था, तो मैंने सोचा अपने टेरेस गार्डन के लिए कुछ पौधे खरीद कर ले आते हैं। तो लेकिन देखिए, लाई तो मैं एक ही पौधा हूँ जो मुझे अच्छा लगा। मेरे पास पहले भी था ये, लेकिन वो ख़राब हो गया था गमला बदलने के चक्कर में, और क्योंकि मैं उसकी ज़्यादा केयर नहीं कर पाई थी, हम लोग बाहर चले गए थे, तो इसलिए वो पौधा ख़राब हो गया था। फिर मुझे नर्सरी में केवल यही पौधा एक अच्छा लगा, थे तो और भी काफ़ी, लेकिन वो अधिकतर मेरे पास थे और मुझे अभी कोई समझ नहीं आए। तो फ़िलहाल मैं एक वही पौधा ले आई हूँ शो प्लांट, और साथ में ये ले आई हूँ तीन थर्माकोल के खाली डिब्बे। ये थर्माकोल के डिब्बे मैं किस लिए लाई हूँ, मैं क्योंकि इसमें अपने पौधों को बोऊँगी। जो बड़ा थर्माकोल का डिब्बा है उसमें तो मैं सोच रही हूँ ऐसा बड़ा प्लांट लगाऊँ जैसे कनेर वगैरह, गुड़हल वगैरह, या जिसकी रूट्स चारों तरफ अच्छे से फैलती हैं, जो कि छोटे गमलों में अच्छे तरह से नहीं चल पाते, ऐसे फ्लावर प्लांट लगाऊँगी या कोई फूलों वाली बेल लगा दूँगी, तो इसमें थर्माकोल के डिब्बे में वो अच्छे से फैल जाएगी और अच्छे से सर्वाइव भी होगी। क्योंकि पहले भी मैंने अपने रूफटॉप गार्डन पे ऐसे ही थर्माकोल के डिब्बों में जो बड़े-बड़े प्लांट हैं और जो ये फूल वाली बेलें हैं या सब्जियों की जो भी बेल हैं वो सब लगा रखी हैं, तो इसमें क्या होता है बहुत अच्छी तरह से ये फैल जाती हैं और फल और फूल भी बहुत अच्छे से देती हैं। तो अभी मैंने कोई डिसाइड तो नहीं किया है कि मैं क्या लगाऊंगी इसमें, तो देखते हैं मैं इसमें क्या लगाती हूँ। जब लगाऊंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी। और देखिए इसके साथ साथ मैंने जहाँ से ये पौधा ख़रीदा था उससे मैं एक शो प्लांट की कटिंग भी ले आई थी। तो मैं इसलिए लाई थी, मैं सोच रही थी उसको मैं लगाकर देखूंगी कि वो चलती है या नहीं। तो देखिए अब मैं उस कटिंग को, जैसे मैं और कटिंग लगाती हूँ उसी विधि से लगाने जा रही हूँ। मिट्टी को थोड़ी सी एक दो इंच खोद कर और उसकी जो ये मैंने कटिंग ली है शो प्लांट की, उसे हल्का हल्का सा बिल्कुल चारों तरफ से हल्का हल्का सा मैंने छील लिया है। छीला तो नहीं है, मतलब हल्का हल्का सा वो ऊपर ऊपर का वो हटा दिया है। और उसे मैं हल्दी के बर्तन में डिप कर कर एक दो इंच हल्दी लगा दूंगी उसकी नीचे स्टे डंडी में, और फिर उसको मैं इसको मैं कटिंग को इसको लगा दूंगी। तो देखिए इसी विधि के द्वारा मैं अपने अधिकतर जो प्लांट हैं उनकी कटिंग मैं लगाती हूँ। तो देखिए अब मैं इसकी कटिंग लगा रही हूँ, देखते हैं ये कितने दिन में होती है या होती भी है या नहीं होती। तो ये तो मेरा अभी मैं ट्राई करके देख रही हूँ इस कटिंग के ऊपर पहली बार कि अगर ये हो जाएगी तो ठीक ही है। और इसको लगाने के बाद, पानी देने के बाद मैं अब इसको छाया वाले स्थान पर रख दूंगी। तो देखिए अभी मैंने ये कटिंग लगा दी और इसको मैंने छाया वाले स्थान पर रख दिया है और समय-समय पर मैं इसमें पानी भी देती रहूँगी और जैसा भी अपडेट होगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।